दोस्तों, बहुत से लोगों को वजाज के और दूसरे गे मोराटोरियम करने में अक्टिवेट करने में बहुत सी प्रब्लम हो रही है तो मैं आज आज आपको इस वीडियो में बताने अलाओ बजाज के गेमको आप कैसे पॉस्पोन कर सकते हो ती महीने के लिए आपको यहां करने के बाद आपको यहां करने के बाद आपको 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 अप्शिन दिया हुआ है ऐसे आपको वीडियो में दिख रहा है वैजाज पाइंस पाइंस प्लिक करने के बाद एक निया पेजक आपको अपन हो जाता है इस पेज में आप यहां पर आपको दो अप्शन दिये हुए है पहला option तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि अगर आप और डीटेल इसके बारे में चाहते हो एफिक यूश पढ़ना चाहते हो तो उस पर क्लिक किजिए उसके नीचे आपको दूसरा लिंक को लेगा करना है आईडी मतलि मॉबाइल नमबर या इमेल आईडी जो आपने दिया हुआ है उससे आपको लोग इन करना है तीसरा इंटर इनों ने बताया कि एमेल पर यह प्रोसेस नहीं हो रही है यह request वो email पर सिर्फ आपको reply देजेते हैं और उसमें रिक्ते हैं कि आप कुछ website को जाके self-service कीजे तो यहाँ पर आप login कीजिए आपके mobile number से email id से मैंने mobile number से login किया है लेकिन OTP इसके आ नहीं रहा है तो मैं आपको सजेच्ट करने हो कि आप email id से login करें email id और date of birth से आप login करें यहाँ पर मैंने दो से तीन बार try किया है लेकिन यहाँ पर OTP receive नहीं हो रहे है mobile number से मैंने email id मेरा email id से मैंने यहाँ पर login किया है email id पर जो मुझे one time password यहाँ पर मिला है उससे मैंने verify किया है verify करने के बाद यहाँ पर login हो गया अब इस पोटल में login होने के बाद आपको यहाँ पर रेजर रिक्वेस्ट का option मिलता है जिसमें आपको प्रोड़क्त में सबसे पहला option है COVID-19 moratorium policy उस पर click करना है उसके बाद product type में आपको तीन चार अलग-अलग type के product आएंगे इसमें आपके अलग-अलग product हो सकते electronics हो सकता है home appliances हो सकता है या फिर कुछ और हो सकते तो यहाँ पर उसके अलग-अलग code दिये हुए तो आप बारी-बारी सारे code चेक कर ले जो code में आपके loan available होंगे वो सब पर आप अगर available करना है तो आप available कर ले या अगर आप उसमें से कोई loan छोड़ देना चाते इस पर आपको नहीं करना है available moratorium तो वह आप उस loan को छोड़ दे वो loan का EMI आपका डेविट होता रहेंगा account से तो यहाँ पर मैंने पहले जो है टॉपल option लिया है dpf इसके अंदर मेरे दो लोन शायद दिखाएंगे और request type में आपको वाफस से covid-19 select करना है उसके बाद नीचे आपका loan account दिखाएंगा loan account number आपको select करना है और यह terms and condition जो बता रहा है यहाँ पर वो आपको accept कर लेना है इसमें यहाँ पर mention किया हुआ देखिए interest at 24% विल भी apply तो यह आपको accept कर लेना है अगर आप इसे accept करना चाहते हो तो इसके बाद आपको यहाँ पर एक message pop-up होंगा thank you for reaching out और इसमें आपका एक request number रहेंगा जो देखिए यहाँ पर start हो रहा है SR 323 एस तरह का को सीरे लंबर रहेंगा जो आपका service request ID रहेंगा इसको आप शेक करके रखिए तो यह आपको track करने में काम आएगा आगे अगे अगर पूर लिखत होती है आपकी request में तब ऐसे करके आप one by one आपके सारे जितनी भी loan accounts है उन सब पर अगर आपको अवेल करना है moratorium तो आप activate कर सकते हो आपको आपकी service request का status है तो यहाँ पर एक नीचे link दिया हुआ है तो चेक यह request प्लिस क्लिक है उस link पर अगर आप क्लिक करते हो तो उस link पर आपको आपकी service request हो आपको बता दे जाएंगे तो जोस्तों इमीद करता हूँ यह information आपको help करेंगी और आपकी माइस को जो पोस्पांड करने के लिए यह process को यूज कर पाऊंगे easily अगर कोई आपको problem आती ही तो आप comment करके बताएंगे आपको support दे जाएंगे उमीद करता हूँ फ्रेंड आपको यह वीडियो जो पसंदाया होंगा किसी भी तरह की technical help और question के लिए आपको इस्टाग्राम में प्लिक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में डिम दिया हूँ और आपको अगर कोई feedback है स्टेशन देना हुपा आपको आपको कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके बता सब्सक्राइब इसी तरह के technical वीडियो की लिए आप चैनल को सिस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंज के साथ वीडियो को शेयर करें जहलिए मिल